Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So this is the playlist जहाँ पर मैं एरर्स वगैरह या यूज़फुल टिप्स वगैरह जो होती हैं उनको अपलोड करता हूँ। यहाँ पर अभी दो वीडियोस हैं और स्लोली स्लोली जो चीज़ें मैं फेस करता जाऊँगा, जो मुझे यूज़फुल टिप्स लगेंगी तो वो इस प्लेलिस्ट के अंदर अपलोड होती जाएंगी। तो आज मेरे पास एक इशू ही आ रहा था iOS के अंदर, मैंने कुछ पॉड्स की इंटीग्रेशन डी इंटीग्रेशन करी और कुछ ना कुछ चेंजेस करे थे मेजर, तो जिसकी वजह से एक एरर था जो रिजॉल्व नहीं होना था और वो मसला था Derived data का। Derived data बेसिकली क्या होता है, जब भी आप बिल्ड बनाते हैं Xcode से ना, तो एक बंडल या पैकेज जो होता है वो Derived data के एक फोल्डर में जाके सेव हो जाता है, फिर उसी फोल्डर से वो बिल्ड बन रही होती है बार बार। तो समटाइम ऐसा होता है कि वो Derived data आपको डिलीट करने की ज़रूरत होती है, तो, तो उसको डिलीट करने का सबसे ईजीएस्ट सोल्यूशन ये है कि आप यहाँ पर जाएँ Xcode के अंदर और यहाँ पे प्रेफरेंसेस के अंदर क्लिक करें और यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा Derived data का, जिसके आगे एरो बना हुआ है। इस एरो के ऊपर आपने क्लिक करना है और ये जो Derived data है ना, इस पूरे फोल्डर को आपने मूव टू बिन करना है। मूव टू बिन करने के बाद इसको एक बार यहाँ से जो रिसाइकलर बिन होता है यहाँ से भी इसको डिलीट कर दें। It might take some time क्योंकि Derived data हमारा काफ़ी जीबी में भी होता है, अगर बड़ा प्रोजेक्ट है तो दो तीन जीबी तक भी Derived data होता है। और इसको बंद करने के बाद एक बार आप क्लीन करें और जब बिल्ड करेंगे तो Derived data का फोल्डर दोबारा से रिक्रिएट हो जाएगा। I hope this video helps you to delete the derived data. और मेरे पास जो Xcode का वर्जन है वो वर्जन है थर्टीन पॉइंट ज़ीरो और ये और ऐसा भी होता है कि Xcode के वर्जन के हिसाब से सेटिंग थोड़ी आगे पीछे होती है, लेकिन मेनली मेजरली चीज़ें वहीं पर ही होती हैं। So I hope this video help you. और अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं।